तो दोस्तों, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन दबाइए, बेल आइकन को दबाइए और ऐसे वीडियोस और मिलने के लिए। Feminism ये वर्ड सुनते ही अच्छे अच्छे मेल्स को पसीना आ जाता है और आज हम बात कर रहे हैं इसी टॉपिक के बारे में कि feminism असल में है क्या और क्या नहीं है। तो दोस्तों, मेरा नाम है गुरप्रीत सिंह, मैं एक लाइफ को। चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहले हम बात करते हैं ट्रू feminism के बारे में और feminism एग्जैक्टली है क्या और कुछ myths और facts feminism के बारे में। पहले तो पहले myths को नरेट करेंगे, फिर जानेंगे कि एक्चुअल में फैक्ट क्या है, कि ट्रू feminism क्या है। तो पहली मिथ feminism से रिलेटेड है कि लोग ये सोचते हैं कि feminism का मतलब है कि मेल्स के अगेंस्ट हो जाना, उनसे लड़ाई करना, उनसे नफरत करना और उनको खत्म कर देना पूरी तरीके से। पर फैक्ट ये है कि feminism का मतलब है कि जो सिस्टम के अंदर इनइक्वालिटी है अलग-अलग एरियाज में मेन और विमेन के बीच में, उस जो गैप को ब्रिज करना। दूसरी मिथ है कि feminism का मतलब है कि फीमेल सुपीरियर है मेन से, पर जो फैक्ट है वो ये है कि वो equality की बात करता है feminism, ना कि, कि कोई सुपीरियर जेंडर है दोनों में से। तीसरा मिथ है कि जो फेमिनिस्ट होती है वो महिलाएं मैरिज के खिलाफ है, मदरहुड के खिलाफ है, चाइल्ड रेयरिंग के खिलाफ है, फैमिली लाइफ के खिलाफ है। पर फैक्ट ये है कि feminism का इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। जो ट्रू फेमिनिस्ट है वो अपनी फैमिली लाइफ के अंदर भी equality को महसूस करते हैं, अपने फैमिली मेंबर्स को भी इक्वली ट्रीट करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं और जो भी घर के अंदर मेल्स है उनका भी इसके अंदर बहुत अच्छा योगदान है। तो फैमिली के अगेंस्ट फेमिनिस्ट बिल्कुल नहीं है। तो फिर से डिस्क्लेमर है कि हम अभी जो बात कर रहे हैं वो ट्रू feminism के बारे में बात कर रहे हैं, ना कि fake feminism के बारे में, जिसके बारे में हम आगे इसी video में जानेंगे। अगला मिथ यह है कि सिर्फ विमेन है वही फेमिनिस्ट हो सकती है, पर फैक्ट ये है कि feminism का जेंडर से कोई लेना देना है ही नहीं। ट्रू फेमिनिस्ट वो होगा जो जेंडर equality में बिलीव करेगा और कितने सारे मेन हैं वो प्राउड है फेमिनिस्ट होने में, इक्वल राइट्स में वो बिलीव करते हैं, इसलिए जेंडर स्पेसिफिक नहीं है feminism. एक और मिथ लोगों के माइंड में है कि अगर कोई सेक्सुअली लिबरल है या उसके बारे में, इस टॉपिक के बारे में ओपनली बात करता है या अपनी लाइफ को अपने टर्म्स पे जीता है तो वो फेमिनिस्ट है। ऐसा भी नहीं है। Feminism का आपकी लाइफ की चॉइसेस से कोई लेना देना है ही नहीं और आपकी मर्जी है अगर आप अपनी लाइफ को जिस ढंग से जीना चाहते हो, और आपको पता होना चाहिए कि उसकी रीजन क्या है, आप क्यों करना चाहते हो, इसलिए नहीं कि सभी लोग ये कर रहे हैं या ये कूल है या ये feminism होने की पहचान बन गया।
एक और मिथ feminism के बारे में यह है कि जो फेमिनिस्ट है, क्योंकि उनके साथ पास्ट में बुरा ट्रीटमेंट हुआ है, बुरा व्यवहार हुआ है, इसलिए अब वो दूसरे लोगों के साथ बुरा व्यवहार करेगी या बिल्कुल भी किसकी रिस्पेक्ट नहीं करेगी और उनके कुछ बोला भी नहीं जा सकता क्योंकि वो सफरर रही है पास्ट में अपने सर्कमस्टेंसेस की, सोसाइटी की, इसलिए हमें उन्हें हमेशा एक्सक्यूज करना चाहिए। फॉर फैक्ट यह है कि जो ट्रू फेमिनिस्ट है वो जानते हैं कि हर एक राइट के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज भी आते हैं और जो पास्ट है वो प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस को जज नहीं करता, इसलिए हर एक पर्सन को जो आपकी लाइफ में आ रहा है या जो भी मैन आपके आसपास है उन्हें उसी पैरामीटर पे जज करना जो आपके साथ पास में हुआ ये सही नहीं होगा। और last but not the least, ये एक बहुत बड़ी मिथ है कि feminism की रिक्वायरमेंट है ही नहीं, feminism की जरूरत ही नहीं है, सब लोग तो ऑलरेडी इक्वल है, विमेन की राइट्स ऑलरेडी है, उनके पास सारी की सारी राइट्स है, वो वोट करते हैं, काम करते हैं। पर फैक्ट ये है कि अभी भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो विमेन का है, जो अलग-अलग एरियाज में रहता है आपकी कंट्री के अंदर, वो ऑप्रेस होता है मेन के हाथों और उन्हें अपने ड्रीम्स को लिव करने का मौका नहीं मिलता, एजुकेशन का मौका नहीं मिलता, काम करने का मौका नहीं मिलता। इसलिए feminism का हमेशा जो फोकस रहेगा और रहा है वो equality पे रहा है, ना कि सुपीरियरिटी पे। तो दोस्तों आपने जान लिया कि myths और facts के feminism के बारे में। तो जो भी facts है वो है ट्रू feminism और जितनी myths है वो है fake feminism. और, और अब हम जानेंगे कि fake feminism या pseudo Feminism क्या है, जिसे बहुत सारे लोग एक वर्ड से बुलाते हैं जिसे बोलते हैं फेमिनाजी। विमेन की लाइफ को बेटर बनाने में feminism का, फेमिनिस्ट का, मेल और फीमेल दोनों का ही बहुत बड़ा योगदान रहा है। हमारे पास में हमारे फोर फादर्स, जो भी पर्सन खड़ा हुआ है विमेन की राइट्स के लिए, इक्वल राइट्स के लिए, वो ट्रू फेमिनिस्ट है। पर आज जो है वो feminism ने एक अलग डायरेक्शन, अलग टर्न ले लिया है और ये इक्वल राइट्स की तरफ ना होते हुए ये मेल बैशिंग की तरफ या मेन की तरफ हेट दिखाते हुए या मेन को एक पर्टिकुलर तरीके से जज करने की तरफ चला गया है। कुछ कुछ बुरे सेब या रॉटन सेब या सड़े हुए सेब पूरी बास्केट को खराब कर देते हैं और, और ऐसे ही कुछ नकली फेक विमेन फेमिनिस्ट की वजह से जो रियल कॉज है वो बहुत बुरी तरीके से इफेक्ट हो रहा है। जो भी pseudo फेमिनिस्ट है या जो fake feminist है वो ये सोचते हैं कि सारे मेन खराब होते हैं, सारे मेन क्रिमिनल्स होते हैं, सारे मेन परवर्ट्स होते हैं, सारे मेन जो है उनकी जो मेंटालिटी है वो बहुत ही बुरी होती है और वो डोमिनेट करना चाहते हैं। और इसी वजह से वो ट्रू feminism इसे मानते हैं कि जितना ज़्यादा मेल्स को दबाओ या जितना ज़्यादा मेल बैशिंग करो या उनके अगेंस्ट बोलो तो उन्हें लगेगा कि वो सुपीरियर है। नो डाउट विमेन के अगेंस्ट जो क्राइम होते हैं वो ज़्यादा लेवल पे होते हैं, जैसे कि रेप्स है, मोलेस्टेशन है, ईव टीजिंग है, या उन्हें उनके फैमिली मेंबर्स दबाते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि मेन के साथ ऐसा कुछ होता ही नहीं है। मेन भी सफरिंग साइड पर होते हैं और मेन एंड वुमेन हमेशा से ही साथ में मिलकर चलने के लिए, कंपेनियनशिप के लिए और एक टीम वर्क के लिए बने हैं, ना कि एक दूसरे के ओपोनेंट है कि लड़ाई झगड़ा करके ये प्रूव करना है कि कौन किससे ज्यादा स्ट्रांग है या कौन कितना बड़ा विक्टिम है या किसके साथ ज्यादा बुरा हुआ है या कौन किससे ज्यादा सुपीरियर है। आज की भी डेट में मेन के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर होता है, स्पेसिफिकली अर्निंग को लेकर, फैमिली को सेव करने से लेकर, फैमिली को प्रोवाइड करने से लेकर, और वो अपने इमोशंस भी सही से नहीं दिखा पाते। जब उनके साथ भी इस तरह का व्यवहार होता है या डोमेस्टिक वायलेंस होता है तो उन्हें बहुत ज़्यादा अंदर शेम और गिल्ट फील होती है, अशेम्ड फील होता है और एम्बेरस फील होता है कि मैं मैन हूं, मेरे साथ कैसा हो गया ऐसे, या मेरी वाइफ ने मुझ पर कैसे हाथ उठा दिया, मैं तो मेल हूं। और वो रोना चाहे तो भी नहीं रो सकते, क्योंकि उन्हें तो ये कहा जाएगा कि तुम तो लड़की हो क्योंकि तुम रो रहे हो। और फेक फेमिनिस्ट का एक ही एजेंडा है कि ढूंढो ऑनलाइन पर, जहां मिले, रास्ते पे मिले, बाइक पे मिले, कोई भी मेल मिल जाए, बस उसके ऊपर कोई इल्जाम लगा दो, टीजिंग का इल्जाम लगा दो, छेड़छाड़ का इल्जाम लगा दो, गलत कमेंट्स का इल्जाम लगा दो और उसे पेंट कर दो कि वो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल है और खुद ब्राउनी पॉइंट्स ले लो कि हम तो विक्टिमाइज्ड है, हम तो सफरर्स है और हमारे साथ ही बहुत बुरा हमेशा होता है। कोर्ट्स के अंदर न जाने कितने केस चल रहे हैं, फेक केसेस चल रहे हैं मेन के अगेंस्ट, फेक डोमेस्टिक वायलेंस के केस चल रहे हैं जहां पे उन्हें एक्यूज किया गया है कि उन्होंने बहुत बुरा व्यवहार किया और वो सजा भी काट कर आ चुके और बाद में पता चला कि वो बिल्कुल इनोसेंट थे। तो इस तरह से feminism को हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते और अगर आप भी विमेन हैं आपको भी सपोर्ट नहीं करना चाहिए। हम दोनों साथ में मिलकर ही एक सोसाइटी क्रिएट कर सकते हैं जो equality की तरफ डायरेक्शन देती हो। इसलिए ट्रू फेमिनिस्ट बनिए, equality को प्रमोट करिए और फेक फेमिनिस्ट को बिल्कुल सपोर्ट भी ना करिए और उन्हें बताइए कि जो वो कर रहे हैं वो गलत है। और feminism वर्ड एक बहुत ही अच्छा वर्ड है, बहुत ही एवोल्यूशनरी वर्ड है, बहुत ही रेवोल्यूशनरी वर्ड है और इस वर्ड को बिल्कुल भी डिसरिस्पेक्ट मत करिए, क्योंकि ट्रू feminism है वो तो हमें चाहिए ही, equality चाहिए ही, बिल्कुल भी विमेन की, फीमेल्स की सफरिंग नहीं चाहिए, अब्यूज नहीं चाहिए, उनका मैनिपुलेशन नहीं चाहिए, कोई भी तरीके से उनके ऊपर डोमिनेंस नहीं चाहिए, पर equality के साथ साथ में मिलकर मैन एंड विमेन ही अच्छी सोसाइटी बना सकते हैं। तो दोस्तों ये video था इतनी। अगर आपको video पसंद आया लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और देखते रहिए लाइफ कोच।